Dhan Chakwal YouTube channel को पसंद करने का शुक्रिया। Dhan Chakwal यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि तमाम वीडियो आप तक पहुंच सकें। वीडियो को लाइक।
बड़ी ईद बड़े पुरअमन अंदाज में गुजर रही है और ये ईद को दो रोज़ अभी तकरीबन हो रहे हैं और ये इस दफ़ा कुर्बानी का रुझान भी कम है और बिल्कुल ईद वाले दिन तो ये सारा हर तरफ सन्नाटा ही है और सिर्फ मसाजिद में लोग ईद अदा करने के लिए निकले हैं। तो मुख्तलिफ़ औकात में छः बजे ही बल्कि पौने छः बजे से ही मसाजिद में नमाज की अदायगी का शुरू हो गया था और आठ साढ़े आठ बजे ये, क्योंकि eid ul adha के वक्त अमूमन यही होता है कि जल्दी नमाज से फ़ारिग होकर फिर कुर्बानी का मरहला होता है। तो बहरहाल ये ईद के मौके पर ये बिल्कुल हर तरफ सन्नाटा था। और अब ये दूसरे रोज़ इधर ये म्यूनसिपल कमेटी चकवाल ने ये जो लाशों को उठाने के खसूसी इकदाम किए हैं, तो उनतीस सौ लाशें पहले दिन में ईद के ये शाम तक ये पूरे शहर से उठाई गई हैं मुख्तलिफ़ मकामात से। और अभी ये आठ हज़ार का हदफ जो है ये मुकर्रर किया गया है कि ये तीन दिनों में आठ हज़ार लाशें उठाई जानी हैं। तो बहरहाल ये ईद के दूसरे दिन बताया जा रहा है कि ये ज़्यादा लाशें होंगी उस उनतीस सौ के मुकाबले में और चार हज़ार का हदफ है। तो ये बहरहाल चीफ अफसर म्यूनसिपल कमेटी चकवाल इफ्तिखार अहमद अली पूरी तरह से मुतहर्रिक हैं और ये सारा अमला जो है बल्दिया का और ख़ुसूसी तौर पर बीस दीगर डेली वेजेस की भी खिदमात हासिल की गई हैं। तो ये हमा वक्त ईद के तीनों दिन ये लाशें उठाने के लिए मसरूफ़ रहेगा। तो बहरहाल इस वक्त ज़िला चकवाल में और पूरे उसमें eid ul adha का बड़ा पुरअमन मरहला शुरू है और कुर्बानी भी महमूद महदूद पैमाने पर जारी है। तो ये ईद के दिन मौसम बेहतर था और अलबत्ता दूसरे दिन अब ये मौसम एक दफ़ा फिर गर्म हो रहा है।